हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो के अंदर आपको सिखाने वाले हैं 90 डिग्री Angle कैसे बनाना है, 45 डिग्री Angle कैसे बनाना है, और एक इंपॉर्टेंट ट्रिक बताने वाला हूँ कि कैसे पता चलेगा कौन सी दो लाइन लेने पर ही 90, 45 या आपको कोई और Angle मिल जाता है तो वो कैसे बनेगा। ठीक है, तो और ये आपको जो दिख रहे हैं साइड में दो सिक्सटी और वन ट्वेंटी, इससे पहले वाली वीडियो के अंदर बनाना सिखाया है मैंने। अगर आपको वो देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हो। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते आपको सीधे से 90 डिग्री Angle बनाना सिखाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको एक बेस लाइन बनानी होगी। बेस लाइन बनाते हैं, आपको यहाँ पे थर्ड सिखा रहे हैं हम इस वीडियो के अंदर 90 डिग्री। ठीक है, इससे पहले वाले के अंदर इन दोनों को सिखा चुके हैं। तो देखिए 90 डिग्री के लिए क्या करना होगा आपको, सबसे पहले तो बेस लाइन बनानी पड़ेगी। ये तो हर एक Angle के लिए होती है, हर एक Angle के लिए बेस लाइन बनाओ। ये बन गई बेस लाइन, ठीक, ओके। इसको नाम दे दिया ए, इसको नाम दे दिया बी। ठीक है, इसमें मैं एक चीज़ इंपॉर्टेंट बात और बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो में रुक के जाएँ, 90 और 45 का करने के बाद बताऊँगा। ठीक है, तो जिससे हमको पता चलेगा कि अगर हमको कोई भी सडन Angle मिल जाए, जैसे 90 45 तो कॉमन कॉमन है इसके लिए, सिंपल है, लेकिन अगर जैसे आपको 75 आ जाए तो कैसे बनाओगे। तो देखिए 90 के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले आपको ये मेजर करना है, जितना चाहिए उतना ले लिया, ठीक है, फिर कट मार दिया। अगर आप 90 पे आए डायरेक्ट तो आपको ये कट मारने वाला सिस्टम तो आपको पता होगा, आर्क लगाने वाला। ठीक है, सबसे पहले इतना ले लिया उतना फिक्स रहना चाहिए, हिलना नहीं चाहिए। अगर ये हिला तो दिक्कत हो जाएगी। ये पहला लगाया हमने 60 डिग्री पे, ठीक है, पता है ना आपको 60 डिग्री पे लगता है। और दूसरा यहाँ से लगाया हमने 120 पे, ठीक है बच्चों। देखो अब क्या करना है, पहला कट क्या लगाना, 60 का लगाना आर्क, दूसरा 120 का। अब क्या करना है, इसी को, इसमें चेंज नहीं आना चाहिए, इसी को 60 पे रखिए। 60 पे रखने के बाद यहाँ पर एक आर्क लगाइए और इसी को 120 पे रखिए। 120 पे ऐसे रखा और यहाँ पे रख के यहाँ पे एक आर्क लगाइए, लग गया आर्क। और इन दो आर्क को जोड़ दीजिए और ये आपका जो रिजल्टेंट मिलेगा आपको, ये हमारा 90 का Angle होगा। देखिए अरे भाई, ये लीजिए, हो गया आपका ज्वाइन। ये कितने का बन गया, 90 का। तो बच्चों आप सीख गए 90 डिग्री Angle बनाना, सिंपल है बहुत ज़्यादा। ठीक है, अब मैं आपको 45 डिग्री का Angle बनाना सिखाता हूँ। 45 डिग्री का कैसे बनेगा, ठीक है। देखिए फोर्थ है हमारा 45 डिग्री। 45 डिग्री कैसे बनेगा, 55 डिग्री बनाने के लिए सबसे पहले तो वही लाइन बनाइए, बनाते हैं, रुकिए, ठीक, मैं फास्ट फॉरवर्ड करके निकाल देता हूँ आगे।
हम्म, अब देखिए यहाँ तक तो आ गया आपको बनाना, ये क्या हो गया हमारा 90 का बन गया। यहाँ तक तो आपको आता है, 45 का बनाने के लिए क्या करना होगा आपको, यही हमारा ये हिलना नहीं चाहिए, अगर ये हिल गया तो दिक्कत हो जाएगी। मैं आपसे हर बहुत बार बोल रहा हूँ ये हिलना नहीं चाहिए, नहीं हिलना चाहिए मतलब नहीं हिलना चाहिए, ठीक है। अगर आपको 45 का बनाना तो क्या करना होगा, इसको यहाँ रखिए और यहाँ से एक कट लगा दीजिए, ठीक है, ये कट लग गया, ओके। अब इसी को कहाँ रखेंगे, यहाँ 90 पे, ठीक है, 90 पे रख के कट लगाइए, आर्क, ये मैं कट बोल देता हूँ, कट नहीं होता इसको आर्क बोलते हैं, ठीक है। ये अरे गलत हो गया हल्का सा, ठीक है, देखिए ओके, ये वाला आर्क लग गया। अब क्या करना है, इसको और इसको ज्वाइन कर दिए, ये आ गया आपका रिजल्टेंट 45 का, ये 45 का है, ठीक है। हम्म, ये हो गया आपका 45 डिग्री का angle. देख सकते हो आप लोग इसके अंदर 40 दिख रहा है, ये रहा आपका 40 और ये रहा आपका 50। ये देखिए 40 और 50 के बीच में ये रही लाइन और यहीं पे आया है ये रहा angle, ठीक है। तो ये कितना हो गया 45 डिग्री का, ठीक है बच्चों। अब देखिए, अब मैं आपको जो बोल रहा था ना एक बोनस पॉइंट होता है, बोनस पॉइंट मतलब वही ट्रिक कैसे पता चलेगा। देखिए मैंने क्या किया, पहले मेरे को अगर 90 का बनाना था तो मैंने यहाँ पे 60 पे रखा और 120 पे रखा, बीच में लगाया, ठीक है। 45 का बनाना था तो मैंने 0 पे रखा और 90 पे रखा, फिर मैंने लगाया। कुछ बच्चे होंगे वो ऐसे बोले भैया 0 पे और 60 पे रख लो फिर मारो यहाँ पे कट, कुछ कैसे पता चलेगा हमको कि हम किस पे बनाए। अगर सडनली आपने 90 45 सिखा दिया, लेकिन अगर अचानक से 75 आ गया तो हम क्या करेंगे, तो इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो इसीलिए बता रहा हूँ आपको वो दो लाइन सिलेक्ट करनी है, मतलब आई मीन आपको वो दो angle सिलेक्ट करने हैं जिनका जोड़ने पे, जैसे अगर आपको कितना चाहिए 90 चाहिए था, देखिए इसके लिए बता रहा हूँ, 90 चाहिए था आपको, 90, 90 के लिए क्या किया था मैंने 60 लिया था, 60 ये वाला 60 लिया था पहला, ठीक है, ये रहा 60 प्लस 120 लिया था, 60 पर रख के कट मारा था, फिर 120 पर रख के कट मारा था, अपॉन टू, सिक्सटी और वन ट्वेंटी कितना हो गया वन एट्टी अपॉन टू कितना आ गया 90। समझ में आया क्या बोला मैंने, आपको वो दो angle सिलेक्ट करने हैं जिनका जोड़ने पे जो आपको चाहिए वो angle आया। जैसे आपको 90 का बनाना था तो 90 के बनाने के लिए आपको वो दो angle सिलेक्ट करने पड़ेंगे जिनको जोड़ने पे और उसका हाफ करें तो वही angle आ जाए, ठीक है। जैसे आपको 45 का बनाना था, ठीक है, 45 बनाना तो मैंने क्या किया, एक बार 0 पे रखा और एक बार 90 पे रखा। मैं चाहता 0 और 60 पे रख देता, नहीं बनेगा ना 0 60 पे रखने पे, क्या, क्योंकि हमको 45 चाहिए। 45 कैसे आएगा, 0 पे रखा प्लस 90 पे रखा अपॉन टू कर दिया, कितना आ गया 90 अपॉन टू कितना आ गया 45 डिग्री। ये पॉइंट समझ में आया आपको। अब मैं आपसे अगर बोलूँगा कि आपको बनाना है फिफ्थ क्वेश्चन 30 डिग्री, तो 30 डिग्री कैसे आएगा, क्या सिक्सटी और नाइन्टी पर रख के आएगा थर्टी? सिक्सटी और नाइन्टी रखेंगे, sixty plus ninety upon two करेंगे, कितना आ गया डेढ़ सौ, one fifty upon two, one fifty upon two कितना होगा सेवेंटी फाइव। यहाँ पे और इस पे और इस पे रख के मारेंगे तो सेवेंटी फाइव बनेगा, लेकिन हमको थर्टी बनाना है। थर्टी कैसे बनेगा, अपने आप दिमाग लगाइए। पहले क्या लेंगे हम, सिक्सटी वाली लाइन लेंगे, सिक्सटी वाली प्लस नीचे जीरो वाली लाइन लेंगे, सिक्सटी और जीरो अपॉन टू कितना आ गया थर्टी डिग्री। समझ बच्चों? तो यही बात मैं आपको बताने वाला था, ये बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको सडनली सेवेंटी फाइव डिग्री का आ जाए, जैसे सेवेंटी फाइव ये बोल रहा था मैं, सेवेंटी फाइव का आ गया तो आपको क्या करना पड़ेगा नाइन्टी और ये सिक्सटी पे रख के कट मार दो, यहाँ पे बीच में जो लाइन आएगी वो सेवेंटी फाइव डिग्री पे ही आएगी। अब ऐसे ही आपको जो भी angle बनाना है उसके लिए आपको दो लाइन सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। जैसे आपको ट्वेंटी टू एंड हाफ का बनाने के लिए आ जाए, कितने का, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव डिग्री का बनाने आ जाए, तो आप कैसे बनाओगे? तो देखिए ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव कैसे मिलेगा आपको, आप दिमाग लगाइए अपना ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव के लिए। ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, ये देखिए फोर्टी फाइव प्लस जीरो, एक फोर्टी फाइव से कट लगाइए यहाँ और एक जीरो से कट लगाइए यहाँ, फोर्टी फाइव और जीरो को जोड़ दीजिए, कितना आएगा ये ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव पे ही आएगा। Forty five degree plus zero upon two, forty five upon zero कितना आ गया ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव डिग्री। समझ गए बच्चों? तो यही बात मैंने आपको, आपको बतानी थी। और आपको अगर ये बात समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपको कोई अगर डाउट भी हो तो आप कमेंट कर सकते हो, हम, मैं आपके हर एक कमेंट का जवाब दूंगा। और आ, मेरे भाई वीडियो को शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है टाटा। अब नेक्स्ट से मेन Construction चालू होगा जो आपके क्लास टेंथ के CBSE बोर्ड के सिलेबस के अंदर है और इनका यूज़ होगा वहाँ, तो इनको अच्छे से समझ लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए। See you later, bye bye, tata.